एंटी ए यूजी सिनेट यानिन इमिजिनेट डाउलोड इट उन गूगल प्ले स्टार हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाब रहतास नीमिय और आप सभी का स्वागत हमारी यूटूब चैनल इमिजिनेट प्रोपे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वट इज कंप्यूटर जनेशन आफ कंप्यूटर दोस्तों इसमें से पहले कोशन आचके हैं और अब भी जो हमारा 2020 में एक्जाम हुआ है उसमें भी कोशन आए हैं तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना ध्यान से देखना और ये हमारी ICT की पहली क्लास है देरे देरे करके हम पूरा कंप् आप देखे Amazon के 10,000 रुपए तक के कैस वावचर जीत सकते हैं यहाँ पर सारा का सारा रैंक दिया हुआ कि सेकंड रैंक आने पर आपको कितने रुपए मिलेंगे थर्ड रैंक आने पर आपको कितने रुपए मिलेंगे यह आप जल्दी से जोईन कर लीजिए 17 जनवरी से य आप उनको जोईन कर सकते हैं यहाँ पर पूरा का पूरा चार्ट दिया हुआ कि कब से कौन सा बैच चल रहा है यहाँ पर पेपर फर्शन और पेपर सेकंड दोनों की त्यारी बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं और एक और चीज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आज को इतने रुपए देने हैं और लेकिन इसका जो रियल प्राइज आप 16 रुपए के करीब देख सकते हैं अभी आपको 12 रुपए के करीब देने हैं 25% का डिसकाउंट है इसके साथ अगर आफको अडिशनल 10%यर दिसकाउंट चाहिए आपको और अधिक डिसकाउंट कि Computer क्या है Computer का मतलब क्या है और उसका कहां कहां पर यूज होता है और पहले Computer क्यो बना था देखे Computer सवद अंग्रेजी के Computer सब्सेबना है जिसका अर्थ है गणना करना इसलिए इसे गणनक या संगनक भी कहा जाता है इसका अविश्कार calculation करने के लिए हुआ था दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात यह आती है कि जो computer है computer आज जो हम use कर रहे हैं वो उसका उदेश से आज के लिए नहीं हुआ था उसका उदेश से calculation करने के लिए हुआ था सबसे पहले जब बनाया गया था तो calculation करने के लिए computer को बनाएं गया था लेकिन आज जैसे आप सभी को पता कि आज इसका हम इस्तमाल email करने के लिए और audio video calling के लिए database के लिए game खिलने के लिए और पता नहीं कहां कहां use कर रहे हैं इसका कोई अंत नहीं आज बहुत जगह पे इसका use किया जा रहा है बैंकों में use किया जा रहा है सिक्सनल संस्थाव में use किया जा रहा है कर्यालिय में घरों में हर जगह पे इसका use किया जा रहा है और computer का जनक कौन है दोस्तों computer का जनक Charles Wavis को कहा जाता है चार्ल्स वैविज का जनम लंदन में हुआ था वहां की अगर भासा की बात करें दोस्तों तो वहां की भासा अंग्रेजी थी लेकिन उसके बावज़ुत भी कम्प्यूटर का नाम लेटिन सब्द से लिया गया है क्योंकि इंगलिस के जितने भी वर्ड्स है वो कही ना कही लेटिन से ग्रीक भासा से आए है तो दोस्तो एक ऐसी मसीन के लिए जो गणना करती है उसके लिए लेटिन भासा के सब्द कम्प्यूटर को इंकलूड किया गया और कम्प्यूटर से ही हमारा क्या ना है कम्प्यूटर सब्द बना है अगर हम computer की full form की बात करें दोस्तों तो इसके अंदर है C का मतलब है commonly operated, M का मतलब machine, P का मतलब है particularly, U का मतलब है used, T का मतलब है technically, E का मतलब education और R का मतलब है research तो आप यह चाहिए तो film from you याद कर सकते हैं दोस्तों इसमें से वैसे तो question नहीं आया लेकिन journal knowledge के लिए आप इसको याद कर सकते हैं दोस्तों अब हम बात करते हैं computer की PDO के बारे में जनने सन के बारे में बात करते हैं इसमें से question दोस्तों बहुत बार question आच के आप older question paper करके देखना योजी से net paper first के उनमें आपको older question paper बहुत मिल जाएंगे और अब अमारा जो exam हुआ था 2020 में उसमें भी इसमें से question आए हैं तो दोस्तों देख लिते हैं इसकी जननेशन पर्थम पीड़ी फर्स्ट जननेशन ये कवाई थी दोस्तों 1945 से लेके 1955 की बीच मानी जाती ह है computer की पर्थम पीड़ी की शुरुवात 1945 से माली जाते हैं इस जननेशन में vacuum tube का इस्तमाल किया जाता था दोस्तों ये चीज़ यहां पर ध्यान रखना जरूरी है और वो matching करने के अंदर question आया था दोस्तों first generation second generation third generation और side में वो दिया हुआ था vacuum tube आएगा IC आएगा क्या था इसमें memory के तोर पर चुम्बकिय टेप एवं पंच कार्ड का उप्योग किया जाता था यह चीज भी आप ध्यान रखना दोस्तों यह यह चीज़े इनहीं में से question बनता है दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं first generation जो computer था वो इस तरह का दिखाई देता था और आपने स वो भी as a हम computer कह सकते हैं उसको भी हम calculation करने के लिए पता नहीं जो काम हम computer से कर रहे हैं तो कहने का मतलब यह है कि आज के computer का जो size यह वो बहुत छोटा हो गया है आगे हम बात करते हैं दोस्तों द्वित्य पीड़ी second generation की बात करते हैं यह आई थी दोस्तों 1955 से लेके 1964 के अं गौस्ट पीड़ी में vacuum tube का उपयोग किया जाता था यह चीज़ आप ध्याद में रखना इसका किसी ने किया था विलियम शौकली ने किया था 1947 में इसका इस्तमाल किया था इसमें एसेंबल भासा का उपयोग किया गया था इसमें memory के तोर पर चुम्बक्ये टेप का प्रिय से तरके बीच माने जाते हैं और यह देख सकते हैं इस तरह का कम्पीटर होता था थर्ड जनरेशन का इसके अंदर के आज दोस्तों के तीज तीसरी पीड़ी की सुरात 1964 से माने जाते इस जनरेशन में आई सी का उप्योग किया जाता था आई सी का पूरा नाम है इंटीक रेटेडी सरकर्ट इसमाइशो टेकनलोजी का आप्यों किया गया था SSI का और SSI का पूरा नाम किया दोस्तों Small Scale Integration ठीक है यादि कि छोटे लेवल पे Parts को Assemble कर रहा यह होता दोस्तों इसमें High Level Language का उप्योग किया गया था ठीक है यहाँ पे क्या है दोस्तों High Level Language और उपर क्या थी उपर हमारी मसीनी भासा का उप्योग किया गया था यहाँ पे मापको दिखा देता हो ताकि आपको अच्छे से समझ में यह देखे इसमें भी Assemble भासा का उप्योग किया गया था ठीक है और इसमें देखिए यहाँ पे इसमें मसीनी भासा का उप्योग किया गया था ठीक है तो यह चीज़े आप चोथी PD fourth generation की बात करते हैं और इसमें आप computer देख सकते हैं इस तरह का आ गया था ऐसे दिखने लग गया था computer की चोथी PD की सरवात 1975 से 1989 के बीच मानी जाते हैं इस generation में IC की आधुनिक टकनिक का उपयोग किया गया था और इसमें कौन सी तरह की कौन सी IC थी इस IC में VLSI तकनिक का उपयोग किया गया था और VLSI की full form किया दोस्तों very large scale integration और पिछले में किस का उपयोग किया गया था SSI का small scale integration का उपयोग किया गया था यह चीज़ भी आप ध्यान रखना आगे हम बात करते हैं दोस्तों पांचमें PD की फिफ्ट जनरेशन की बात करते हैं जो अभी हम यूज कर रहे हैं यह कौन सी है फिफ्ट जनरेशन है दोस्तों कंप्यूटर की पांचमें PD की सुरुवात 1989 से मानी जाती है इस जनरेशन में IC की आधुनिक तकनीक का उपयोग किया जाने लगया था आई-सी की यह तकनीक VLSI मानी जाती है और इसका पूरा नाम किया दोस्तों अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटिग्रेशन ठीक है बहुत लार्ज इंटिग्रेशन करना यानि की चोटे-चोटे पार्ट बनाना बहुत चोटे पार्ट बनाना यानि कि ऐसा होने लग गया था कि language programming का उपयोग किया जाने लग गया इन भासाओं में GUI interface का उपयोग किया जाने लग गया अब देखें दोस्तों आगे हमारे पास नैनो computer नैनो सतर पर निर्मित नैनो ट्यूग के प्रयोग से अत्यन्त छोटे वह विशाल समता वाले computer का विकास किया जा सकता है देखें नैनो का मतलब क्या है कि बहुत छोटे लेवल पर computer को बनाना बहुत छोटा बनाना और उसकी जो समता ना काम करने की ability है वो बहुत ज्यादा विक्सित करना समता उसकी ज्यादा विक्सित करना आगे दोस्तों हमरे पास quantum computer यह है प्रकास के quantum सिध्धानत पर अधारित है जिसमें आंकटों का संग्रेन यानि कि इसके अंदर क्या है दोस्तों इसमें जो स्पीड होगी ना स्पीड बहुत ज्यादा फास्ट स्पीड होगी इसके अंदर जो data वगरा है वह बहुत अच्छे से श्टोर कर सकते हैं और इसके अंदर बहुत सारी चीजी आने वाली है और यह कड़ियों गम में रहते हैं इसे क्यों वीट्स भी कहते हैं इसके अंदर देखे दोस्तों वैसे तो यह quantum computer आज भी यूज किये जाते हैं लेकिन यह नॉर्मल चलन में नहीं है यह बड़ी बड़ी लैब्स वगरा के अंदर इनका यूज किया जाता है quantum computer और nano computer इन दोनों को use किया जाता है लेकिन ये बहुत बड़ी बड़ी लैब्स जो होते हैं उनके अंदर use किया जाता है और generally हम जो use करते हैं वो दोस्तों पांसवी PD के computer को use करते हैं तो ये चीजी है दोस्तों और मैं उमेद करता हूँ आपको हमारी class अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी class अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजी कमेंट कीजी सेर कीजी थैंक्य दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल ने मिजिन एड़ परो को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटे का वटन दवाईए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियो को सानी से देख सके और दोस्तों अगर आपको 2012 से लेके दिसम्मर 2019 तक सभी सिफ्ट के पेपर फर्स्ट और पेपर साइकेंड चाहिए पलस में एड़ फरी वीडियो चाहिए और मोस्ट रिपीटिड कोशन के बारे में पता करना है तो आप ह दोनों एप दोस्तों पले स्टोर के अंदर है आप निमीज नेट सर्च करना दोनों एप आ जाएगी और या फिर आप हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है वहां से भी आप यह एप इंस्टॉल कर सकते हैं